बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? मैं वकार अरशद, आपका बायोलॉजी टीचर। आइए चलते हैं लेक्चर को डिस्कस करने के लिए व्हाइट बोर्ड की तरफ। डियर स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर में हम डिस्कस कर रहे थे artificial vegetative propagation and significance of vegetative propagation के बारे में। आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन दो तरह से होती है, एक को कटिंग और दूसरी को ग्राफ्टिंग कहा जाता है। कटिंग में पौधे के किसी भी वेजिटेटिव पार्ट को लिया जाता है, वो स्टेम या रूट हो सकती है, उसको ज़मीन में दबा दिया जाता है और उसके अंदर मेरिस्टेमेटिक रीजन का होना बुनियादी शर्त है। और जब हम ये काम कर देते हैं, मिट्टी के अंदर दबा देते हैं, पानी और खुराक देते हैं, माहौल मुहैया करते हैं, निगहदाश्त करते हैं, तो ये एक मुकम्मल नया पौधा बन जाता है। और इसकी एग्जाम्पल हमने पढ़ी रोज़, गुलाब का पौधा। इसी तरह से ग्राफ्टिंग का अमल, ये भी आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन है, जिसके अंदर एक पौधा जो जड़ों समेत ज़मीन में लगा है उसके ऊपर हम एक नया पौधा उसका तना लगा देते हैं, उनको आपस में जोड़ देते हैं, उनकी केयर करते हैं, तो वो मुकम्मल तौर पर एक दूसरे के साथ मर्ज हो जाते हैं और दो पौधों की खसूसियात एक ही जगह पर इकट्ठी हो जाती हैं। स्टूडेंट्स, इस तरीके की मदद से हम सीडलेस फ्रूट्स प्रोड्यूस करते हैं। इसके साथ साथ सिग्निफिकेंस ऑफ वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में एडवांटेजेस भी हैं और डिसएडवांटेजेस भी हैं। एडवांटेजेस के बारे में हमें मालूम है कि इसकी वजह से ग्रोथ रेट बढ़ जाता है, पैदावार का अमल तेज़ हो जाता है, नए बनने वाले जानदार हूबहू अपने वालिदैन जैसे होते हैं, खसूसियात महफूज हो जाती हैं और एक ही पौधे को इस्तेमाल करके बड़ी तादाद में नए पौधे तैयार किए जा सकते हैं। नुकसान क्या है? नुकसान ये है चूंकि आइडेंटिकल होते हैं, वेरिएशन नहीं आती हैं, इसकी वजह से नई खसूसियात का आना मुमकिन नहीं हो पाता। और दूसरा नुकसान ये है कि स्पीशी स्पेसिफिक डिजीज़ का अटैक हो जाए तो उसके नतीजे में पूरी की पूरी नस्ल एक साथ तबाह बर्बाद हो जाती है, बीमारी का मुकाबला मुमकिन नहीं हो पाता है। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक है Sexual reproduction. इससे पहले हम रिप्रोडक्शन की वो किस्म को समझ रहे थे जो कि एसेक्सुअल है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसमें एक पेरेंट इन्वॉल्व है, एक जेंडर इन्वॉल्व है और उसमें एक ही पेरेंट से एक मुकम्मल नया जानदार बनता है। जबकि Sexual reproduction की बात की जाए तो उसमें दोनों सेक्सेस इन्वॉल्व हैं, मेल पेरेंट भी इन्वॉल्व है और फीमेल पेरेंट भी इन्वॉल्व है।
ये रिप्रोडक्शन का ऐसा तरीका कार है जिसमें नर और मादा, मेल और फीमेल दोनों पेरेंट्स आपस में मिलाप करते हैं, इनकी क्रॉसिंग होती है और दोनों में ख़ास किस्म के सेल्स हैं जिन्हें हम गैमीट्स का नाम देते हैं, रिप्रोडक्टिव सेल्स का नाम देते हैं, जर्म लाइन सेल्स का नाम देते हैं। ये दोनों आपस में मिलते हैं। मेल गैमीट भी हैप्लॉइड होते हैं, फीमेल गैमीट भी हैप्लॉइड होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये मियोसिस के अमल से बनते हैं और मियोसिस सेल डिवीजन की वो किस्म है कि जिसमें एक पेरेंट से चार नए डॉटर सेल्स बनते हैं और वो हाफ इन क्रोमोसोम नंबर होते हैं as compare to their parent. यही वजह है कि मियोसिस से बनने वाले जर्म लाइन सेल्स या रिप्रोडक्टिव सेल्स जिनको हम गैमीट्स कहते हैं, जब ये आपस में मिलते हैं मेल और फीमेल पेरेंट्स के मिलाप की वजह से, तो नया बनने वाला जाइगोट अगेन डिप्लॉयड होता है जिसमें क्रोमोसोम दोबारा पेयर की शक्ल में आ जाते हैं। आधे क्रोमोसोम मेल पेरेंट के होते हैं, आधे क्रोमोसोम फीमेल पेरेंट के होते हैं, जिसकी वजह से नर और मादा, माँ और बाप दोनों की खसूसियात नई नस्ल में इकट्ठी हो जाती हैं। डियर स्टूडेंट्स, इसकी डेफिनेशन हम यूं कर सकते हैं, it involve production of gametes from male and female parents and their fusion, that is fertilization. इसके अंदर मेल और फीमेल गैमीट्स बनते हैं, आपस में मिलते हैं, इनके मिलने का अमल फर्टिलाइजेशन कहलाता है। डियर स्टूडेंट्स, इसके बाद Sexual reproduction पौधों में किस तरह से होती है, इसको जानने के लिए हमारे इल्म में होना चाहिए पौधों के कितने ग्रुप्स हैं और वो कौन-कौन सी खसूसियात के हामिल हैं, उनके अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होती है, रिप्रोडक्शन के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है। आइए ये तमाम टॉपिक्स डिस्कस करने के लिए हम चलते हैं नेक्स्ट व्हाइट बोर्ड की तरफ। Dear students, sexual reproduction non seeded और सीडेड plants में पाई जाती है। plants के दो मेजर ग्रुप्स हैं, एक सीडेड प्लांट जबकि दूसरे नॉन सीडेड प्लांट। दूसरे अल्फाज में हम यूं भी कह सकते हैं seed producing plants, non seed producing plants. Dear students, वो पौधे जिनमें बीज पैदा नहीं होते हैं वो प्रिमिटिव टाइप ऑफ plants हैं, वो पौधों के पुरानी किस्म के ग्रुप्स हैं और उनकी फर्दर टू टाइप्स हैं, एक को मॉसेस कहा जाता है और एक को फर्न का नाम दिया जाता है। आप अपने सामने पिक्चर में देख सकते हैं कि मॉसेस और फर्न्स भी प्लांट की एक टाइप है।
इनके अंदर बीज बनने का अमल वाकया नहीं होता है और इनके अंदर Sexual reproduction के लिए वाटर का होना लाजिम है, यानी फर्टिलाइजेशन के लिए मेल और फीमेल गैमीट्स के आपस में मिलने के लिए पानी बुनियादी शर्त है। अगर इनको पानी मुयस्सर होगा, फर्टिलाइजेशन का अमल होगा, मेल और फीमेल गैमीट आपस में मिलेंगे और Sexual reproduction मुकम्मल हो पाएगी। डियर स्टूडेंट्स, ये नॉन सीडेड प्लांट हैं जिनके अंदर सीड प्रोड्यूस नहीं होते हैं। इसके बरक्स दूसरी किस्म सीडेड प्लांट्स की है, यानी सीड प्रोड्यूसिंग प्लांट्स, ऐसे पौधों के ग्रुप जो बीज पैदा करने वाले हैं। अब इनकी फर्दर टू कैटेगरीज हैं, इनकी दो मेजर टाइप्स हैं और वो कौन सी हैं आइए देखते हैं। नेकेड सीडेड और flowering plants. Naked seeded plant वो हैं जिनको जिम्नोस्पर्म कहा जाता है, जबकि फ्लावरिंग प्लांट्स वो हैं जिनको एंजियोस्पर्म का नाम दिया जाता है। आपके लिए हैरानी की बात है कि बीज बगैर फल के भी लगते हैं और वो पौधे जिनमें बीज बगैर फल के लगते हैं उनको नाम दिया जाता है जिम्नोस्पर्म का। इसी तरह से वो पौधे जिनमें बीज मजीद हिफाजत के लिए, एक्स्ट्रा केयर के लिए फ्रूट बॉडी के अंदर अल्लाह ताला ने छुपा रखे होते हैं, वो सीडेड प्लांट फ्लावरिंग प्लांट कहलाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, फ्लावरिंग प्लांट्स में फ्लावर फ्रूट में तब्दील होता है, फ्रूट के अंदर सीड प्रोड्यूस होता है और फ्रूट सीड की प्रोटेक्शन करता है। डियर स्टूडेंट्स, ये हैं तीन मेजर ग्रुप्स प्लांट्स के। दो वो हैं कि जिनके अंदर सीड प्रोड्यूस नहीं होते हैं, दो वो हैं जिनके अंदर सीड प्रोड्यूस होते हैं। वो ग्रुप्स जिनके अंदर सीड प्रोड्यूस नहीं होते उनको पानी लाजिमी चाहिए है, और लाजमी इसलिए चाहिए है क्योंकि मेल और फीमेल गैमीट्स का मिलना उसके बगैर मुमकिन नहीं है। इसके बरक्स वो पौधे जिनमें बीज पैदा होते हैं, ख्वाह वो नेकेड हों, बगैर फल के हों, ख्वाह वो फल के अंदर मौजूद हों, उनको पानी की फर्टिलाइजेशन के लिए ज़रूरत नहीं है। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। इसका क्या मतलब है? इन अल्फाज पर गौर कीजिए। अल्टरनेशन का मतलब होता है रद्दो बदल करना, एक को दूसरे से एक्सचेंज करना, अदल बदल करना। जनरेशन का मतलब नस्ल होता है।
यहाँ पर यह बात समझ लीजिए कि पौधों के अंदर दो जनरेशन्स होती हैं, एक को स्पोरोफाइट जनरेशन का नाम दिया जाता है, एक को गैमीटोफाइट जनरेशन का नाम दिया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, स्पोरोफाइट जनरेशन को स्पोरोफाइट क्यों कहा जाता है? नाम ही से जाहिर होता है कि ये ऐसी जनरेशन है जो स्पोर प्रोड्यूसिंग है। यहाँ पर स्पोर प्रोड्यूसिंग जनरेशन को स्पोरोफाइट जनरेशन का नाम दिया गया है और इस जनरेशन में मियोसिस का अमल होता है। यहाँ पर मियोसिस का अमल होता है और मियोसिस के अमल से गुजरकर स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं। यहाँ पर एक बात समझ लीजिए, स्पोर्स दो तरह के होते हैं, एक मेगास्पोर और दूसरे माइक्रोस्पोर होते हैं, और ये दोनों हैप्लॉइड होते हैं because meiosis involve है, मियोसिस के अमल से बने हैं और मियोसिस में नए बनने वाले सेल्स में क्रोमोसोम अनपेयर होते हैं, पेरेंट्स के मुकाबले में हाफ होते हैं। ये स्पोर्स फर्दर डेवलपमेंट के बाद गैमीटोफाइट जनरेशन में तब्दील होते हैं और गैमीटोफाइट जनरेशन को ये नाम क्यों दिया जाता है? इसलिए दिया जाता है क्योंकि ये गैमीट प्रोड्यूसिंग जनरेशन है। ये बात क्लियर कर लीजिए कि गैमीट्स दो तरह के होते हैं, एक को मेल गैमीट कहा जाता है, एक को फीमेल गैमीट कहा जाता है। मेगास्पोर और माइक्रोस्पोर माइटोसिस के अमल से गुजरकर, मुख्तलिफ तब्दीलियों से गुजरकर मेल और फीमेल गैमीट में तब्दील हो जाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये दो तरह के गैमीट्स जब आपस में मिलते हैं, इनके मिलाप का अमल, इनकी फ्यूजन का अमल फर्टिलाइजेशन कहलाता है। फर्टिलाइजेशन के अमल के नतीजे में जो नया सेल बनता है वो डिप्लॉयड होता है और जाइगोट कहलाता है। यहाँ पर हाफ क्रोमोसोम फादर से जबकि हाफ क्रोमोसोम मदर से आते हैं और इसी तरह से दोबारा से क्रोमोसोम जो कि अनपेयर्ड थे गैमीट्स के अंदर जाइगोट में दोबारा पेयर की फॉर्म में आ जाते हैं और हम कहते हैं ये डिप्लॉयड जाइगोट है। Dear students, zygote further changes से गुजरता है, इसमें माइटोसिस का अमल होता है, रिपीटेड सेल डिवीजन होती है, बार बार सेल डिवीजन होती है और सेल्स की बार बार तकसीम के नतीजे में लाखों करोड़ों सेल्स वजूद में आते हैं और एक मुकम्मल नया पौधा बनता है, उसको स्पोरोफाइट जनरेशन का नाम दिया जाता है। ये साइकिल यूं ही चलता रहता है। स्पोरोफाइट जनरेशन स्पोर प्रोड्यूस करती है, स्पोर गैमीट्स में तब्दील होते हैं, ये गैमीटोफाइट जनरेशन है, गैमीटोफाइट जनरेशन से दोबारा स्पोरोफाइट जनरेशन बनती है और ये अमल जिसमें ये दोनों जनरेशन्स एक दूसरे को अल्टरनेट करती हैं, एक दूसरे के वजूद का बायस बनती हैं, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहलाता है।
यहाँ पर आपके सामने ग्राफ मौजूद है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दी गई है। इस डायग्राम को देखिए, ये स्पोरोफाइट है जिसमें मियोसिस होती है, स्पोर्स बनते हैं, मेगा और माइक्रोस्पोर्स होते हैं, ये गैमीटोफाइट में तब्दील होते हैं, गैमीटोफाइट जनरेशन गैमीट्स बनाती है, गैमीट्स के मिलने से जाइगोट बनता है और दोबारा से स्पोरोफाइट जनरेशन वजूद में आ जाती है और ये अमल अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहलाता है, यानी नस्लों का एक दूसरे से बदल बदल कर आना। इसकी डेफिनेशन आप यूं लिख सकते हैं, The phenomena in which two generations alternate with each other during life cycle is known as alternation of generation. ये टॉपिक इंतहाई अहम टॉपिक है। बोर्ड एग्जामिनेशन में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पे शॉर्ट क्वेश्चन आ चुका है, आपको भी पूछा जा सकता है, आपने इसको तैयार कर लेना है। इसी तरह Sexual reproduction की डेफिनेशन है, शॉर्ट क्वेश्चन में पूछी जा सकती है, आपने इसको भी तैयार कर लेना है। इसी तरह से सवाल पूछा जा सकता है plants के कौन-कौन से तीन ग्रुप्स हैं, आप नाम बताइए तो आप बताएंगे मॉसेस हैं, फर्न्स हैं और सीडेड plants हैं। इसी तरह से सवाल पूछा जा सकता है सीडेड plants की कितनी इकसाम हैं, आप बताएंगे जिम्नोस्पर्म्स हैं और एंजियोस्पर्म्स हैं। इनमें से एक नेकेड सीडेड है, एक में सीड फ्रूट के अंदर कवर होता है। आपको लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जा सकता है पौधों के अंदर अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कैसे होती है, आप उसका जवाब डायग्राम के साथ, डेफिनेशन के साथ, एक्सप्लेनेशन के साथ दे सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपने इन तमाम टॉपिक्स को अच्छी तरह से मेमोराइज कर लेना है, लर्न कर लेना है। इम्तिहानी नुक्ता नज़र से अच्छी तरह से तैयार करने के लिए ज़रूरी है कि इस आज का लेक्चर अटेंड करने के बाद आप इसको याद करने के बाद नोट डाउन भी करें, और नोट डाउन करने से ही, लिख कर याद करने से ही बेहतरीन तैयारी होती है। आपने ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए, सब्जेक्टिव टाइप के लिए आज के टॉपिक को तैयार करना है। मुझे उम्मीद है आप इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे और अच्छी तैयारी करेंगे, अच्छे मार्क्स हासिल करेंगे। अगले लेक्चर तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।